Investments in the securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing.
Market का सेंटीमेंट वो थोड़ी ना देखता है कि मार्केट में सेलिंग प्रेशर कब आ रहा है कब नहीं आ रहा है। ये हम लोग हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. और आज के इस वीडियो पे हम लोग जो है बात करने वाले हैं मार्केट का व्यू थोड़ा सा हम लोग लेने वाले हैं, क्योंकि हम लोगों ने जो भी एनालिसिस दिया था, अगर हम बात करें कल की मार्केट की कि यहाँ पे हम लोग को क्या क्या देखने को मिला, तो यहाँ पे हम लोगों को कल देखने को मिला था कि जो निफ्टी में बहुत बड़ा फॉल आया हमें देखने को मिला था दो सौ पॉइंट के आसपास, और निफ्टी बैंक भी पाँच सौ पॉइंट के आसपास जो है काफ़ी अच्छा फॉल हमें देखने को मिला। बट वो जो फॉल था ना, कम से कम इसको हम लोग एक करेक्शन कहेंगे, ना कि हम इसको कोई ब्लड बात कहेंगे या फिर हम लोग को मार्केट का जो स्टॉक मार्केट है वो क्रैश हो गया कुछ इस तरीके का नाम कहेंगे। हम लोग इसको एक छोटा सा करेक्शन कहेंगे। देखिए नॉर्मली इतना जो करेक्शन होना बिल्कुल भी इतना पैनिक वाली बात नहीं है। हाँ, हम लोगों ने जो एनालिसिस दिया था वो कहीं कहीं हम लोग को स्टॉप लॉस देखने को मिला है। अगर मैं आपको अपना टेलीग्राम चैनल लेके चलूँ, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है। कल काफ़ी हमारा जो बोट है ये आप देख सकते हो, ये हमारा जो बोट है ये काफ़ी कल कुछ बहुत सारे जो है स्टॉक ट्रिगर कर दिए है। बट फ़िलहाल के लिए मैं अभी किसी को सजेस्ट नहीं करूँगा कि ये हर एक लेवल पे आपको जो है ट्रेड करने मिल जाए। लॉरस लेव हो गया, ये आप देख सकते हो एंट्री स्टॉप लॉस, इसमें भी कल एंट्री मिला था। बट मैं अगर बोलूँगा कि अगर आपने इसमें एंट्री लिए हो ठीक है, कोई बात नहीं, आप बने रहो। स्टॉप लॉस भी मैंने यहाँ पे मेंशन किया है, सिर्फ ऑब्जर्वेशन पर्पज़ के लिए मैं कह रहा हूँ ये सारी चीज़ें, ठीक है। ये जो लेवल मैं प्रोवाइड करता हूँ सिर्फ ऑब्जर्वेशन पर्पज़ के लिए ही है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे लॉरस लेव हो गया, बहुत सारे स्टॉक में हम लोग को एंट्री मिला, I R C T C में भी एंट्री मिला था, ठीक है। अगर आपने इसमें एंट्री किया है कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप स्टॉप लॉस ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि यहाँ पे रिस्क मैनेजमेंट वगैरह आपको कितना पर ट्रेड कितना लॉस होना चाहिए आप पहले से फिक्स्ड है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कुछ लोगों ने एंट्री नहीं लिया था, ठीक है, मार्केट का सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिला। अब अगर हम मार्केट का थोड़ा सा हम व्यू देख लें, ये धन का ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है। अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो, आप हमारा ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हो, ये हमारा ग्रुप है, ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप अकाउंट ओपन कर ले, लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग बात करते हैं निफ्टी फिफ्टी के बारे में। देखिए, मैं जो अभी एनालिसिस दिया था अपने चैनल पे कि यहाँ से हम लोग को एक सपोर्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे कि ये जो एक हैमर कैंडल फॉर्म किया था, इसके बाद देखिए यहाँ से एक अच्छा हमें अपमूव देखने को मिला। मेरा क्या एक्सपेक्टेशन था वो समझिए। मेरा एक्सपेक्टेशन था कि ये कुछ प्राइस इस तरीके का डाउन लगाया और यहाँ से मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि प्राइस ऊपर चले जाए। हो सकता है कि ये हम लोग का एक रेजिस्टेंस जोन है, यहाँ पे हम लोग को कुछ इस तरीके का टेस्ट करते हुए प्राइस नीचे आए, फिर यहाँ पे इस तरीके का ब्रेक करे। बट अभी आप देखोगे तो मेरा जो व्यू था वो कहीं ना कहीं यहाँ पे गलत हो गया, और मैं बिल्कुल एक्सेप्ट करता हूँ, स्टॉप लॉस लेने में मुझे कोई शर्म नहीं है। यहाँ पे अगर मेरा एनालिसिस गलत भी हो जाता है तो भी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। एटलीस्ट मैं यहाँ पे ये तो सेफ हूँ कि हाँ मुझे कहाँ पे स्टॉप लॉस लगाना है या फिर कहाँ पे नहीं लगाना है।
ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे इतने सारे जो डाउन आए, फिर अप गया, फिर डाउन आया, फिर यहाँ से अप आए, यहाँ पे तो हर जगह हम लोगों ने पैसा कमाया, बट यहाँ पे हम लोगों को जो है स्टॉप लॉस हो गया, तो, तो क्या प्रॉब्लम हो गया, कुछ नहीं हुआ है। अभी हम लोग का क्या प्लान हो सकता है उसके बारे में हम सोचेंगे। देखिए स्विंग ट्रेडिंग का ना एक बहुत ही इसको एक डिसएडवांटेज मानेंगे कि हमें ट्रेंड का पता थोड़ा लेट लगता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे कि यहाँ से प्राइस अभी डाउन आ रहा है, मतलब कि एक तरीके से हम लोग कहेंगे कि प्राइस अभी डाउन ट्रेंड में है, ठीक है। हमेशा मैं कोशिश करता हूँ कि जो भी स्टॉक में मैं एनालिसिस करता हूँ मैं उसका व्यू हमेशा अप ट्रेंड वाला ही देता हूँ, जो कि कोई भी स्टॉक में अगर आप देखोगे हमारा यूट्यूब चैनल पे आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो मैं ज़्यादातर कोशिश करता हूँ कि जो भी स्टॉक के मैं दूँ एनालिसिस तो वो हमेशा अप ट्रेंड में ही प्लान करता हूँ। लेकिन अगर आप देखोगे कि मार्केट ये जो कल कैंडल फॉर्मेशन किया था, ये जो रेड कैंडल देख रहे हो, यहाँ पे कहीं पे भी उतना ज़्यादा सेलिंग हमें देखने को नहीं मिला था। हाँ, ये एक जगह मिला था, बट यहाँ से देखिए थोड़ा सा डाउन आया, उसके बाद फाइनली यहाँ से भी रिकवरी हमें देखने को मिला। बट अगर आप देखोगे ये जो सपोर्ट लेवल है, ठीक है, यहाँ पे मल्टीपल टाइम टेस्ट हो चुका है, यहाँ एक बार टेस्ट किया, यहाँ एक बार, यहाँ एक बार, यहाँ एक बार, तो ये भी टेस्ट किया, मल्टीपल टाइम टेस्ट किया और अभी फिर से इस लेवल पे आया है। और मुझे लगता है कि ये लेवल हो सकता है कि इसको भी ब्रेक कर दे, ठीक है। तो अभी जो भी स्टॉक के एनालिसिस आपने देखा मेरे टेलीग्राम चैनल पे, ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, ठीक है, इसको मैं डिलीट करने वाला हूँ क्योंकि ये तो सारी बॉट के थ्रू में ही सब कुछ ट्रिगर हो रहा है कि कहाँ पे एंट्री कहाँ पे स्टॉप लॉस होना है। मार्केट का सेंटीमेंट वो थोड़ी ना देखता है कि मार्केट में सेलिंग प्रेशर कब आ रहा है कब नहीं आ रहा है। ये हम लोग का पर्सनल डिसीजन होता है कि हम लोग को ये अलर्ट के हिसाब से कब एंट्री लेना चाहिए कब नहीं लेना चाहिए। देखिए ये बोट वगैरह तो आपको बस जैसे आपने उनको इंस्ट्रक्शन दिया होगा वो एंट्री स्टॉप लॉस उस तरीके से वो आपको दे देगा। लेकिन जो मार्केट का सेंटिमेंट है, जैसे कि ये एक पैनिक सिचुएशन हुआ था, ठीक है, ये जो एक पैनिक सिचुएशन हुआ था, ये जो रेड कैंडल इतना बड़ा फॉर्मेशन क्यों हुआ, ये एक पैनिक सेलिंग था। पैनिक सेलिंग कभी भी बोट समझता नहीं कि यहाँ पे भी क्या करना चाहिए, ठीक है। तो अभी जो ये मैं जो, जो अलर्ट सब आए हैं ये हमारे टेलीग्राम चैनल पे आप देख सकते हो, इसको तो मैं डिलीट करने वाला हूँ, ठीक है। और नीचे जो फ्रेश लेवल होंगे वो भी आपको मिल जाएंगे। जैसे कि अगर हम नेक्स्ट अभी बात करें कि निफ्टी में क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता है, ठीक है, तो मैं आपको अभी जो है इसका कंप्लीट एनालिसिस बता देता हूँ कि हम लोग अभी नेक्स्ट क्या प्लान कर सकते हैं। देखिए ये जो है मैंने डेली का चार्ट ओपन किया है, ठीक है। अभी अगर आप देखोगे प्राइस यहाँ पे नाइनटीन थाउजेंड टू एटी वन के आसपास कहीं ना कहीं ट्रेड कर रहा है। अगर अभी आप देखोगे कल के टाइम पे अगर मार्केट ओपन करता है तो हो सकता है ये लेवल को इजीली ब्रेक कर दे, क्योंकि मुझे अभी जो है यहाँ पे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा है। अगर यहाँ पे बात करें कि हो सकता है, देखिए अगर किसी को कल दबा के मन किया कि मैं यहाँ पे बाय करूँगा तो यहाँ से भी प्राइस ऊपर जा सकता है, क्योंकि ये एक सपोर्ट लेवल है, ठीक है, बट उतना स्ट्रांग नहीं है, वो चीज़ मुझे ये पता चल रहा है। तो इस लेवल पे तो मैं रिस्क बिल्कुल भी लेना नहीं चाहूँगा, मैं वेट करूँगा। चलो ठीक है, यहाँ से प्राइस अगर ऊपर चलता है तो अच्छी बात है, मैं वहाँ पे कुछ ऊपर में और प्लान कर लूँगा। लेकिन इस पॉइंट पे हो सकता है कल गैप डाउन ओपन करे या फिर सेलिंग देखने को मिले, कुछ इस तरीके का दोबारा रेड कैंडल बना दे, तो मैं यहाँ पे तो कुछ भी प्लान नहीं करने वाला हूँ, ठीक है। अब बात करते हैं कि सर अगर आप यहाँ पे बात कर रहे हो कि यहाँ पे प्लान नहीं करना चाहिए तो कहाँ पे प्लान करना चाहिए। देखो स्विंग ट्रेडिंग का ना सबसे बेस्ट चीज़ वही है कि आपको पेशेंस बनाए रखना पड़ेगा, कहाँ पे आपको ट्रेड लेना है कहाँ पे नहीं लेना है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप देखोगे कि नेक्स्ट हम लोग का सपोर्ट कहाँ पे हो सकता है, अगर आप देखोगे मुझे ना कहीं ये पॉइंट एक सपोर्ट लग रहा है, इस पॉइंट पे अगर आप प्राइस आता है तो देखिए जल्दी तो नहीं आएगा, थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लगेगा इस प्राइस पॉइंट पे आने के लिए, जो कि अगर आप देखोगे लेवल का, मैं आपको यहाँ पे भी दिखा देता हूँ। आप देख सकते हो eighteen thousand seven hundred twelve के आसपास एक लेवल है जो कि एक मेरा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। तो मुझे लगता है कि प्राइस अगर आ, इस लेवल को ब्रेक करता है तो इस लेवल को आएगा, उसके बाद यहाँ से एक अच्छा रिएक्शन हमें ऊपर के साइड देखने को मिलेगा। बट अगेन मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि आप ये मत सोचिएगा कि ये जो सपोर्ट मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया है, इस सपोर्ट को हिट करते हुए ये सब कुछ ब्रेक करके ऑल टाइम हाई चले जाएगा। ये बिल्कुल भी अप्रोच मत रखिएगा, क्योंकि ऐसा होने भी नहीं वाला है। क्योंकि अगर आप देखोगे बहुत सारे जगह पे आपको रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा। अगर ये प्राइस यहाँ से कुछ इस तरीके से फॉर्म करता है, उसके बाद थोड़ा सा और ऊपर जाता है कुछ इस तरीके का, फिर डाउन आता है प्राइस कुछ इस तरीके का, तो यहाँ पे एक न्यू रेजिस्टेंस बना देगा। उसके बाद यहाँ पे तो ऑलरेडी एक रेजिस्टेंस है, यहाँ पे भी ऑलरेडी रेजिस्टेंस है। तो प्राइस को रोकने के लिए आपको बहुत सारे लेवल देखने को मिलेगा इन फ्यूचर। तो इसीलिए हम लोग इसको तो हम लोग प्लान कर ही सकते हैं, लेकिन इसको हम लोग ऑल टाइम हाई के लिए प्लान नहीं कर सकते हैं। हाँ, ये प्राइस अगर यहाँ पे आता है तो एक बार हमें रिएक्शन देखने को मिल सकता है, उस रिएक्शन के ऊपर पे हम लोग को ट्रेड प्लान करना है, जो कि मैं बाकी स्टॉक के एनालिसिस देता हूँ अपने टेलीग्राम चैनल पे, ठीक है। तो ये था निफ्टी फिफ्टी का जो है व्यू। और बाकी जो अगर आप सोच रहे हो बैंक निफ्टी का भी, सेंसेक्स का भी, ये सारी चीज़ें जो है एक ही जैसे काम करता है। तो हम लोग इस नीचे लेवल का वेट करेंगे, वहाँ पे भी आपको सेम ही लेवल देखने को मिल जाएगा। आपको मैं यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। हम लोग यहाँ पे बैंक निफ्टी क्लिक करते हैं, इंडेक्स हम लोग सिलेक्ट करते हैं, निफ्टी बैंक। निफ्टी बैंक में भी आपको देखिए, निफ्टी बैंक में थोड़ा सा आपको एडवांस चीज़ें देखने को मिलेगा। निफ्टी के हिसाब से जो ये प्राइस यहाँ पे सपोर्ट होना चाहिए, बट ये ऑलरेडी ब्रेक कर चुका है, मतलब कहीं ना कहीं निफ्टी बैंक साथ नहीं दे रहा है निफ्टी का, और ऑलरेडी ये ब्रेक हो चुका है, मतलब हमें निफ्टी भी हमें ब्रेक होते हुए हमें देखने को मिल सकता है कल के कल। अगर आप इस पे प्लान करो कि यहाँ पे क्या हो सकता है, तो मुझे भी अभी यही लग रहा है कि प्राइस इसमें भी थोड़ा सा डाउनफॉल हमें देखने को मिल सकता है, बट हमें वेट करना है जब तक कि निफ्टी हम लोग को सपोर्ट ना कर दे, क्योंकि निफ्टी बैंक के जो भी स्टॉक होते हैं वो निफ्टी फिफ्टी में भी आते हैं। और अगर आप सेंसेक्स की अगर आप बात करो, मैं यहाँ पे आपको सेंसेक्स के बारे में भी बता देता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखोगे ये निफ्टी फिफ्टी का एकदम कॉपी बना के रखा है। कॉपी इन the sense देखिए यहाँ पे एक सपोर्ट लिया, फिर अभी डाउन आया और इस लेवल को ये ब्रेक कर चुका है। निफ्टी फिफ्टी में जैसे मैंने आपको बताया था कि ये जो एक लेवल, ये एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट हो सकता है। उसके बाद प्राइस इस तरीके से कुछ आता है तो यहाँ से हमें मूव देखने को मिलेगा। बट अगेन ये ऑल टाइम हाई के लिए मूव नहीं होने वाला है, ये शॉर्ट टर्म के लिए होने वाला है, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। और भी हमें बाकी सारी चीज़ें देखने को मिलने वाला है, तो वो मैं आपको टाइम टू टाइम अपडेट करते रहूँगा हमारे यूट्यूब चैनल पे। चैनल पे नया चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर ये कंसेप्ट आपको समझ में आया तो, नहीं आया तो डिसलाइक कीजिएगा। अगर आपको कुछ भी पूछना है तो आप हमें कमेंट करके भी पूछ सकते हो। और अगर आपको हमारा कोई भी कंसल्टेंसी सर्विसेज लेना है तो आप हमारा डिस्क्रिप्शन पे जो है यहाँ पे चेक कर सकते हो, आपको सारी चीज़ें वहाँ पे मिल जाएगी। तो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। और जो भी अगर आपने मेरे वीडियोस को अगर आपने देखा है और किसी में भी आपने जो है ट्रेड प्लान करके रखा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप यहाँ पे होल्ड कर सकते हो। हाँ, बाकी अगर आपने कुछ अलग दूसरा स्टॉक प्लान किया तो उसके लिए मैं कुछ कह नहीं सकता, बट इन स्टॉक में मुझे इन फ्यूचर हमें इन स्टॉक में बहुत अच्छा हमें मूव एक्सपेक्टेड है, तो इसको होल्डिंग पे बनाए रखें, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।